अपना विश्वसनीय न्यूज़ चैनल राष्ट्रीय नवाचार।
सरपंच ने रोजगार सहायक पर शासकीय धनराशि के दुरुपयोग का लगाया आरोप, जनसुनवाई में दिया आवेदन। तहसील व जनपद टोंक खुर्द की ग्राम पंचायत कलमा में रोजगार सहायक पर शासकीय धनराशि के दुरुपयोग का आरोप लगाते हुए कलमा सरपंच कविता बाई पति सुरेंद्र सिंह गौड़ ने मंगलवार को जनसुनवाई में आवेदन दिया।
बताइए आज आप जनसुनवाई पहुँचे किस समस्या को लेकर पहुँचे?
शिकायत में बताया कि ग्राम पंचायत कलमा में रोजगार सहायक के पद पर रोहित बैस कार्यरत था, जिसे सचिव प्रभार भी दिया गया था।
बताइए आज आप जनसुनवाई पहुँचे किस समस्या को लेकर पहुँचे?
रोजगार सहायक की माता रेखाबाई पति दशरथ सिंह आंगनवाड़ी कार्यकर्ता है। रोजगार सहायक रोहित बैस द्वारा जब सचिव का प्रभार था तब नियम के विरुद्ध धनराशि का आहरण मदमनरेगा जॉब कार्ड धारी टीना पति हुकम मुकाती, दशरथ सिंह पिता हरिसिंह, कमल सिंह पिता रणछोड़, जितेंद्र पिता गिरवर से खाटवा के खाते में मजदूरी राशि जमा की गई, जबकि उक्त जॉब कार्ड धारी द्वारा किसी प्रकार का कोई मजदूरी कार्य नहीं किया गया था।
बताइए आज आप जनसुनवाई पहुँचे किस समस्या को लेकर पहुँचे? बताइए आज आप जनसुनवाई पहुँचे किस समस्या को लेकर पहुँचे?
फिर आंगनवाड़ी कार्यकर्ता रेखाबाई पति दशरथ सिंह ने उक्त जॉब कार्ड बारी से राशि वसूल कर ली। इस प्रकार फर्जीवाड़ा कर शासन की राशि का दुरुपयोग किया गया है।
बताइए आज आप जनसुनवाई पहुँचे किस समस्या को लेकर पहुँचे?
सरपंच द्वारा जब जॉब कार्डधारी से पूछताछ की गई तो जॉब कार्डधारी रेखाबाई को धन राशि देना बताया। रोजगार सहायक रोहित बैस ने अपने परिजन पिता दशरथ, पिता हरिसिंह व माता रेखानाई के खाते राशि फर्जी तरीके से आहरण की है।
बताइए आज आप जनसुनवाई पहुँचे किस समस्या को लेकर पहुँचे?
आशा कार्यकर्ता टीना मुकाती, आशा कार्यकर्ता अनिता के पति कमल एवं आशा कार्यकर्ता लीला के पति जितेंद्र द्वारा भी कोई मजदूरी का नहीं किया गया।
बताइए आज आप जनसुनवाई पहुँचे किस समस्या को लेकर पहुँचे?
आशा कार्यकर्ता ने अपने पति से राशि लेकर आंगनवाड़ी कार्यकर्ता रेखाबाई को दी। पंचायत राज निधि व अन्य मद वर्ष 2018 व 2021 तक निम्नलिखित व्यक्तियों के खाते में फर्जी तरीके से राशि डाली गई है।
बताइए आज आप जनसुनवाई पहुँचे किस समस्या को लेकर पहुँचे?
रोजगार सहायक रोहित द्वारा जब पंचायत सचिव का प्रभार था तब काल्पनिक अपने परिजन मिलने जुलने वाले लोगों के खाते में राशि आहरित की जाकर एक सुनियोजित तरीके से शासकीय धनराशि का दुरुपयोग किया गया।
बताइए आज आप जनसुनवाई पहुँचे किस समस्या को लेकर पहुँचे?
ग्राम पंचायत कलमा सरपंच कवितापति सुरेंद्र सिंह गौड़ ने आवेदन देकर मांग की है कि रोजगार सहायक रोहित बैस के सचिव कार्यकाल के संपूर्ण कार्य की जांच की जाकर उसके प्रभार के समय किए गए आहरण आदि की सूक्ष्म पड़ताल कर राशि वसूल कर रोजगार सहायक रोहित बैस के विरुद्ध न्यायोचित कार्यवाही की जाए।
बताइए आज आप जनसुनवाई पहुँचे किस समस्या को लेकर पहुँचे?
साथ ही रोजगार सहायक को तत्काल पद से कार्यमुक्त।